साथियों, आज हम फिर हाजिर हैं खास और चुनिंदा खबरों के साथ। आज इस वीडियो के आखिर में बात करेंगे नेतन्याहू के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट कहां तक पहुंचा। उससे पहले जानते हैं फिलिस्तीन की बड़ी मदद के लिए क्यों आगे आया UAE और रफा पर बड़े हमलों की तैयारी कर रहा इजराइल। तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। बहुत सारे लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि हम मुसलमानों के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन हमारी बातों में कितनी सच्चाई है बहुत कम लोग जानते हैं। खैर, पिछले दिनों UAE में बाढ़ आने के बाद सोशल मीडिया पर भी एक बाढ़ आ गई थी और उस बाढ़ का टाइटल था UAE पर अल्लाह का अजाब। एक बात हमारी समझ में नहीं आती है कि वही का सिलसिला 1450 साल पहले बंद हुआ, तो अजाब है या रहमत लोगों को कैसे पता चल जाता होगा? फिलिस्तीन में जंग की शुरुआत के दो महीने बाद बारिश बरसी, तब इन्हीं लोगों ने कहा था कि फिलिस्तीन में अल्लाह की रहमत बरस रही है। हालांकि बेमौसम बारिश की वजह से फ़िलिस्तीनियों की मुश्किलें 400 गुना बढ़ गई थीं, क्योंकि गजा में लाखों लोग बेघर हो चुके थे। कम कपड़े, कम खाना, कड़ाके की ठंड, शहीदों के खून से लटपट सड़कें, ऐसे में बारिश बरसना इसे क्या कहा जाए? गैबी इल्म पर ज्ञान देने वाले मुसलमानों को वो फैसले करने से बचना चाहिए जिसका इल्म रब्बे काबा के सिवा किसी के पास नहीं। ना फ़िलिस्तीन में बरसी बारिश रहमत थी, ना UAE में आई बाढ़ अजाब था। कुछ भी हो सकता है, इशारा भी हो सकता है, आजमाइश भी हो सकती है, गलती भी हो सकती है और अजाब भी हो सकता है। अल्लाह की मसलहत वही जाने। हमने फ़िलिस्तीन की जंग 200 दिन मुकम्मल वाले वीडियो में बताया था कि हज़ारों लोग ऐसे हैं जिन्हें सर्जरी या बड़े इलाज की सख्त ज़रूरत है, वरना 7000 लोगों की जान खतरे में है। UAE ने ऐसे मरीजों को फ़िलिस्तीन से UAE ले जाने की शुरुआत कर दी है। UAE की रेस्क्यू टीम ने गजा पट्टी से घायल फ़िलिस्तीनी बच्चों और कैंसर के मरीजों के सोलहवें बैच को UAE रवाना किया, जिसमें इक्यावन पारिवारिक साथियों के अलावा 25 ऐसे लोग शामिल हैं जिन्हें ट्रीटमेंट और चिकित्सा देखभाल की बहुत ज़रूरत है। UAE के इस सराहनीय कदम को लेकर सोशल मीडिया पर काफ़ी कुछ अच्छी और अनाप शनाप बातें की जा रही है। वैसे हमारा मानना है कि जो भी हो रहा है ठीक हो रहा है, हम दिलों के भेद को नहीं जानते। जिस रब्बे कायनात ने टिड्डियों अबाबीलों से काम लिया, शैतान से भी ले सकता है, मुशरिक, मुनाफिक, मुल्हिद या किसी और से भी काम ले सकता है।
Uh, I'm afraid I'm not terribly familiar with the uh, um, internet in Gaza.
एक तरफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट नेतन्याहू और इजरायली सरकार के सदस्यों के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी करने की तैयारी कर रहा है, तो दूसरी तरफ नेतन्याहू रफा पर बड़े हमले की तैयारी कर रहा है, ईरान के राजनयिकों का बदला लेने के लिए इजराइल पर किए हमले के बाद। बेचारा बने नेतन्याहू को अमेरिका ने 26 बिलियन डॉलर नकद और अरबों डॉलर के हथियार दिए। अब उस हथियार और डॉलर्स का इस्तेमाल नेतन्याहू रफा में लाखों लोगों का कत्लेआम करने के लिए करेगा। ईरान के हमले ने नेतन्याहू की दिवाली करा दी और फिलिस्तीनियों का बहुत बड़ा नुकसान। ईरान के हमले से पहले आईसीयू में पड़े इजराइल को हथियारों और अरबों डॉलर का ऑक्सीजन देकर दोबारा खड़ा किया गया। चैनल 12 ने एक स्थानीय मीडिया आउटलेट के हवाले से बताया कि इजरायली राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद ने प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू, रक्षा मंत्री योव गैलेंट और सेना प्रमुख हर्जी हलेवी के लिए इंटरनेशनल अरेस्ट वारंट जारी करने के इम्कान पर खुफिया चर्चा की। चैनल ने कहा, इजराइल में सीनियर ऑफिसर्स के पास मिली जानकारी और इशारों के मुताबिक ऐसे इम्कान है कि हेग में इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट नेतन्याहू, गैलेंट और हलेवी के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी करेगा।
Those family members can uh, obviously apply using normal routes.
SD24 News को फाइनेंशियल सपोर्ट करने के लिए उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया और हमेशा करते रहते हैं। इस बार एक अप्रैल से एक मई तक की आपकी अमानत यूएनआरडब्ल्यूए के जरिए फ़िलिस्तीन पहुंचेगी। हम चाहते हैं कि पहली और आखिरी बार ज़्यादा से ज़्यादा मदद गजा भेजी जाए। चैनल ने खुलासा किया कि संभावित कदम को रोकने की कोशिशों के तहत नेतन्याहू ने नीदरलैंड, चेक गणराज्य और ऑस्ट्रिया के अपने समकक्षों के साथ बातचीत की। इस बीच इजरायल के रणनीतिक मामलों के मंत्री रॉन डर्मर, अमेरिका में इजरायल के राजदूत माइकल हरजोंग, अमेरिकी कांग्रेस और राष्ट्रपति जो बाइडेन के प्रशासन से संपर्क किया। नेतन्याहू ने कहा, हेग में इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के जरिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया जाता है तो मेरी लीडरशिप में किसी को भी नहीं सौंपा जाएगा और हम किसी अदालत के वारंट को नहीं मानते और ना ही किसी भी सैनिक की गिरफ्तारी नहीं दी जाएगी। तो ये थी आज की छोटी सी जानकारी। तो मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव, knowledgeable जानकारी और खुलासों के साथ। तब तक के लिए फी अमानिल्ला। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।